हेलो गाइस, shrutee recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं chiken fry. तो chiken fry के लिए मैंने यहाँ पर चिकन लिया हुआ है, दो चम्मच जीरा पाउडर लिया हुआ है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पर लिया हुआ है धनिया पाउडर दो चम्मच, और फिर इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी। उसके बाद हम डालेंगे इसमें दो चम्मच मिर्ची पाउडर। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर चिकन मसाला, और ये हमने डाला दो नींबू का रस। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया हुआ है, जो पेस्ट बना के लिया हुआ है। सारे पेस्टों को अच्छे से निकाल के डालेंगे इसमें। हमने डाल लिया है इसमें नींबू का रस, वो सब डाल लिया अच्छे से। और उसके बाद फिर हम इस सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है दो चम्मच, और उसके बाद हम इस सबको मिक्स करेंगे अच्छे से। हाथों से ही करेंगे, क्योंकि हाथ से करने से सब अच्छे से मिक्स हो जाता है। ये हो गया हमारा मिक्स। अब इसमें हम डालेंगे एक, एक वाटी इसमें हम डाल रहे हैं कॉर्नफ्लोर। और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर दो चम्मच लिया हुआ है बेसन, बेसन लिया हुए दो चम्मच। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्रिस्पी बहुत अच्छे से होता है चिकन टिक्का बनाने में, तो वो बहुत क्रिस्पी अच्छे से हो जाता है। ये आप स्वाद अनुसार नमक मिला सकते हैं इसमें। ये हमारा सब अच्छे से रेडी हो गया है। देखो इस तरह से मिक्स होने के बाद देख रहे हो अच्छे से रेडी हो गया। अब कढ़ाई में तेल गरम करने को रख दिए हैं। वो अच्छे से गरम हो जाने के बाद हम एक एक करके ये सब चिकन डालेंगे इसमें। चिकन को अच्छे से फ्राई करेंगे इसमें। पहले तेज़ आंच में रहेगा, फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद पलटने के बाद हम इसको थोड़ा धीमी आंच में रखेंगे ताकि जले ना और अंदर अंदर से पक जाए अच्छे से। फिर उसके बाद हम इसको भी पलट लेंगे। अभी इसको इस तरह से पलट लेंगे। सबको ऐसा ही हम पकाएंगे, एक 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 दो दो करके, चार चार पाँच पर डाल के। आपके कढ़ाई में जितने जगह उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। देख सकते हो आप कितने ब्राउन कितने क्रिस्पी दिख रहे हैं। देखने में तो इतना लाजवाब दिख रहा है, तो खाने में कितना मज़ा आएगा। आप भी बनाइएगा ज़रूर अपने घर पे। बहुत आसान तरीके हैं, कोई झंझट नहीं, कोई ज़्यादा मसाला भी नहीं। आराम से आप आपके घर में आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। झटपट बना सकते हैं आप लोग भी। ये हो जाने के बाद हम इसको निकालेंगे, तेल को अच्छे से निकाल लेंगे इसका।
इस तरह से सबको धीरे धीरे करके हम निकालेंगे। इसका तेल को निकालना ज़रूरी होता है, इसमें तेल बहुत रहता है ना तो वो निकल जाने के बाद थोड़ा अच्छा रहता है, ज़्यादा तेल नहीं लगता है। तो ये हम इसको थोड़ा और पलटा के भाँज लेंगे अच्छे से, उसके बाद इसको भी निकालेंगे। I hope मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो देखने के लिए thank you.